Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती से रिलेटेड एक बहुत बड़ी अपडेट है, क्योंकि देखो परीक्षा होना, नियुक्ति मिलना, आप स्कूल में पढ़ाने जाओ और ख़ास तौर पे जब कहीं पर कोई वैकेंसी आती है ना, वो बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा होता है। आप सभी जानते हैं, आप जानते हैं कि जब से परीक्षा हुआ है तब से इतने सारे Case ctet के रिजल्ट को लेकर, चाहे बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती में, इसमें भी टीटी संघ के द्वारा जो है Case कर दिया गया था बहुत पहले ही, जिसकी सुनवाई होनी है 29 अगस्त को, मतलब कि कल। अब ये एक सुनवाई किस लिए होने वाली है, आप खुद जब इस चीज़ को देखेंगे, अभी पढ़ेंगे, पूरा वीडियो देखिएगा, आप खुद ये सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि परीक्षा देने से लेकर रिजल्ट और ज्वाइनिंग लेने तक की जो पूरी प्रोसेस है वो कितनी ज़्यादा जो है डिस्टर्ब करने वाली है। इवन मेंटली भी जो है आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते होंगे, क्योंकि देखो B.ED और बीटीसी आप सभी ने किया, क्या सभी को नौकरी मिल रही? बिल्कुल भी नहीं, बट Case होना एकदम तय है। मैंने इसीलिए कल भी बताया था कि जब से भर्ती आती है परीक्षा से लेकर बस Case ही किए जाते हैं, और ये Case आप भी जानते हैं क्यों किया जाता है। तो कल जो है इस पे सुनवाई होने वाली है। अच्छा, एक चीज़ और आप सभी को बताना है कि देखिए कट ऑफ से रिलेटेड मैंने पोल किया था मेल फीमेल का, बट हाँ अभी लास्ट में इस पे बात करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो 90 और 80 इतना भी अपना मार्क्स बता रहे हैं। अब पता नहीं वो सच बता रहे हैं या झूठ, ये तो आप सभी के द्वारा ही पता चलेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आखिर में जो भी बच्चे हैं, चाहे वो B.ED है बीटीसी है, वो ये सोच रहे हैं कि हमारा रिजल्ट, हमारी ज्वाइनिंग क्या कितनी मुश्किल हो सकती है। आप खुद देखिए, देखिए इसमें जो Case किया गया है मैं आपको दिखाना चाहूँगी सबसे पहले यहाँ से। और ये पटना में तो 26 को आया है, बट ये इन्फॉर्मेशन बहुत पहले ही आ गई थी, बट मैं वीडियो नहीं बना रही थी क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें चेक करनी होती है। लेकिन अब ये एकदम कंफर्म हो चुका है और इसकी कल सुनवाई भी होने वाली है, आप खुद देखिए। और कल का डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए 26/8/2023 ये क्यों किया गया है, तो टीटी शिक्षक संघ, आप सभी जानते हैं टीटी शिक्षक संघ जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा रद्द करने की मांग करेगा। तो ये कौन कर रहा है, ये जो टीटी शिक्षक संघ है उनके द्वारा करेगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा है कि विज्ञापन निकलने के बाद संशोधनों को गैर कानूनी बताया है। अच्छा, इन्होंने क्यों ऐसा कहा किया है ये भी सुन लीजिए। देखिए टीटी सिंह शिक्षक संघ जो है वो जो ये बात है ना कि हमको परीक्षा रद्द करवाना, इसकी मांग क्या है, उसकी मांग सिंपल सी है। आप सभी जानते हैं कि लगातार इतने संशोधन हुए हैं, एग्जाम से 2 दिन पहले आप नेगेटिव मार्किंग हटाते हैं, अब आप बोल रहे हो कि हमको 75% सीट भरना है तो हम जो क्राइटेरिया उससे भी कम चले जाएंगे। Supreme Court का फैसला आ गया था, उसके बावजूद आपने परीक्षा करवाया है, तो आपने कोर्ट के आदेश का क्या किया है, अवमानना किया है, ये सारी चीजें हैं। बट आप और भी चीजें देखिए, इसमें लिखा है कि टीटी शिक्षक संघ जो है मांग करेगा परीक्षा रद्द कराने के लिए, विज्ञापन निकलने के बाद संशोधनों को गैर कानूनी बताया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए टीटी शिक्षक संघ की ओर से बिहार विद्यालय अध्यापक शिक्षक नियमावली 2023 के खिलाफ दायर याचिका की सुनवाई 29 अगस्त को, देखो याचिका तो पड़ गई थी पहले ही, बट इसकी सुनवाई 29 अगस्त को पटना हाई कोर्ट में होनी है। यहाँ पर देखिए इस सुनवाई में संघ की ओर से सप्लीमेंट्री फाइल कर 24 से 26 अगस्त तक आयोजित बीपीएससी की शिक्षक भर्ती परीक्षा को रद्द करने की मांग की जाएगी। और कितनी संभावना है रद्द करने की, यह भी मैं आपको बताने वाली हूँ। परीक्षा रद्द करवाने के लिए संघ की ओर से भर्ती परीक्षा के लिए विज्ञापन जारी होने के बाद सभी संशोधनों को गैर कानूनी बताते हुए सहित कई बिंदुओं को सामने रखा जाएगा।
ठीक है, यहाँ पर देखिए संघ सदस्यों ने बताया कि हम मांग करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक से पांच में B.ED को अयोग्य करार दिए जाने के बावजूद भी परीक्षा लिया जाना सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना माना जाएगा। मतलब कि बीपीएससी को चाहे बिहार की गवर्नमेंट को पहले ही पता था तो उन्होंने पहले एनसीटी को पत्र लिखकर क्यों नहीं भेजा? जब नॉर्मल लोगों के आरटीआई की इन्फॉर्मेशन इतनी जल्दी आ जा रही है तो सरकार को भी एक बार इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए थी। परीक्षा कराने से पूर्व आपको एनसीटी को पत्र लिखना चाहिए था या आपको भी हस्तक्षेप करके पहले पूछना चाहिए था कि जो आप परीक्षा करा रहे हैं उसका क्या भविष्य है। ये तो आप सभी भी पहले से बोल रही, इसकी डिमांड कर ही रहे थे, बट ये सब कुछ ना कराकर इन्होंने पेपर करा लिया है जो कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना है। इसके अलावा नोटिफिकेशन जारी होने के बाद परीक्षा फॉर्म भरे जाने के बाद नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान गैर कानूनी तरीके से हटाने का मामला भी सामने रखा जाएगा। मतलब कि आपने इतने समय से जब से नोटिफिकेशन आया है तब से आपने नेगेटिव मार्किंग रखा और परीक्षा के दो दिन पहले ही आपने नेगेटिव मार्किंग हटा दिया, ये भी एक गैर कानूनी है। साथ ही नोटिफिकेशन में तय किए गए जो आपका कोटिवार जो न्यूनतम अर्हतांक है इसकी बाध्यता को भी हटाना गैर कानूनी है। इससे चयनित होने वाले शिक्षकों की गुणवत्ता जो है प्रभावित होगी और विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं मिल पाएगी। संघ को पूरी उम्मीद है कि हाईकोर्ट इसे गंभीरता से लेगा और सकारात्मक कार्रवाई करेगा। देखिए, इनका सिंपल सा मतलब है कि हम आप गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात कर रहे थे, फिर आप इतने सारे चेंजेस कर रहे हैं, तो आप मुझे बताइएगा कि इस पे आपकी क्या राय है। वैसे मैं एक चीज़ बता देती हूँ कि देखो, सुनवाई तो होनी है उनतीस अगस्त को, बट इतना आसान नहीं है परीक्षा रद्द करवाना। दूसरी तरफ ये जो लाखों डीएड B.ED ये जो बच्चे हैं, इनकी इसमें क्या गलती है? ये वहाँ पर गए, इनका एक तो होटल का इतना खर्चा, रहने का खर्चा, कोई सड़क पे, कोई रेलवे जो स्टेशन है प्लेटफॉर्म पे, वहाँ पे सोकर अपनी फिर गए सुबह में परीक्षा देने। तो इतना आसान नहीं है कि परीक्षा रद्द हो जाए। हाँ, ये बात है कि इस पर केस हो चुका है, सुनवाई होनी है कल। अब कल सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। देखते हैं कि पटना हाईकोर्ट में जो माननीय जज है इस पर क्या बोलते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो परिवर्तन हुए हैं उसकी बात की गई है। और सबसे बड़ा मुद्दा है कि जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है तो आपने परीक्षा क्यों करवाया, ठीक है। बट इसमें भुगतना किसको पड़ता है? स्टूडेंट को। यहाँ पर और भी चीज़ें मैं आपको दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, आप खुद भी इसको वेरीफाई कर सकते हैं गूगल पे। टीटी शिक्षक संघ, ये अध्यापक नियमावली दो हज़ार तेईस के खिलाफ दायर याचिका संख्या, ये संख्या है, आप इसे गूगल पे चेक कर सकते हो, क्योंकि आप में से बहुत से लोगों को लगेगा कि फेक है। तो C W J C nine two five six बटा दो हज़ार तेईस की सुनवाई ये है, ठीक है, याचिका का जो है संख्या है ये, तो इससे आपको पता चल लग जाएगा, या फिर आप कल का भी वेट कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इसकी सुनवाई उनतीस अगस्त को पटना हाईकोर्ट में होनी है और इस दिन सुनवाई में संघ की ओर से सप्लीमेंट्री फाइल जो मैंने अभी आपको बताया चौबीस से छब्बीस के बीच में जो पेपर हुआ है उसको रद्द कराने की मांग करेगी, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, बाकी आप नीचे भी देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनदेखी का आरोप अमित विक्रम ने बताया है। ये जो है अमित विक्रम ने बताया है कि इन सभी बिंदुओं को लेकर संघ के द्वारा पूर्व से दायर याचिका में सप्लीमेंट्री फाइल की जाएगी। तत्काल बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा को रद्द करने की मांग की जाएगी। उन्होंने कहा कि संघ को उम्मीद है कि जो उच्च न्यायालय के द्वारा इन महत्वपूर्ण बिंदुओं और सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिए गए आदेश की अनदेखी की बीपीएससी के द्वारा दिए जाने के कारण शिक्षक भर्ती परीक्षा को तत्काल प्रभाव से रद्द किया जाएगा। तो ये सारी चीजें हैं। और यहाँ पर भी आपने देखा होगा, जो कि अभी न्यूज़पेपर में निकला था वही चीज़ है। ये बहुत पहले ही आ गया था कि ये गैर कानूनी से हटाया गया है नेगेटिव नेगेटिव मार्किंग, इससे गुणवत्ता प्रभावित होगी, क्योंकि ये जो है कोटिवार जो परसेंटेज है, जैसे कि मैंने आपको कल बताया था कि मान लो आप जो है फोर्टी परसेंट, ठीक है, जनरल का, बट इतना नहीं आ पा रहा है, तो बीपीएससी के चेयरमैन ने ट्वीट किया था कि हम 75 परसेंट सीट भरने के लिए कोटिवार से नीचे जाएंगे। तो इस चीज़ का भी विरोध चल रहा है कि जो चीज़ पहले से नोटिफिकेशन में मेंशन है आप उसको रिजल्ट के बाद भी बदलेंगे, कब तक बदलेंगे, ये चीज़ है। और दूसरा सुप्रीम कोर्ट का तो मैंने आपको बताया ही है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना किया है बीपीएससी ने। और एक चीज़ और इन्फॉर्मेशन सामने आ रही है कि जब आपको पता है कि आरटीआई के द्वारा किसी स्टूडेंट ने पूछा था एनसीटी के द्वारा, तो उनका जवाब आ गया, जो कि मैंने आपको दो चार दिन पहले ही वीडियो बना के समझाया था। तो उसमें एनसीटी ने यही कहा था कि जो भी चीज़ें हैं सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अकॉर्डिंग होंगी, आपने देखा होगा। तो एक ये सबसे बड़ा मुद्दा है कि जब बीपीएससी इतनी बड़ी संस्था है तो उनको अपने साइड से एक पत्र लिखकर पूछना चाहिए था कि हम परीक्षा करवा रहे हैं, बीएड और डीएलएड सभी बच्चे हैं, उसमें सुप्रीम कोर्ट का जो है आदेश आ चुका है, तो हम इस पे आगे क्या करें, क्योंकि हमारा परीक्षा का समय है। बट ऐसा भी नहीं किया गया उनके द्वारा, ठीक है। देखिए एक चीज़ तो तय है कि सुनवाई तो होगी उनतीस अगस्त को, बट आप भी जानते हो कि परीक्षा कैंसिल कराना इतना आसान नहीं है। यहाँ पर जो टीटी शिक्षक संघ जो है, जो कह रहे हैं कि हम परीक्षा रद्द करवाएंगे, आप भी जानते हो कि कोई परीक्षा होने के बाद से रद्द कराना बहुत मुश्किल होता है। ये बात और है कि जो डीएलएड वाले पास है, हाँ उनको जो है रिजल्ट आ जाएगा, चाहे जो भी चीज़ें होनी होंगी, बट परीक्षा रद्द होना इतना आसान नहीं है। अब ये सारी चीज़ें तो कल पता ही चली जाएगा उनतीस अगस्त को, क्योंकि बहुत बड़े लेवल पर परीक्षा हुआ है, दूर दूर से बच्चे आए हैं। परीक्षा रद्द कराने का मतलब कि वो सारे बच्चे जो हैं आप उनके साथ गलत करेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ का। अच्छा एक चीज मैं आपको बोलना चाहूंगी कि बहुत सारे बच्चे नब्बे बता रहे हैं, अस्सी बता रहे हैं, आपको क्या लगता है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे बच्चे जानबूझ के गलत वाला जो है ऑप्शन जो है पोल जो है वो टिक कर देते हैं कि मेरे नाइन्टी आए हैं, एट्टी आए हैं, क्योंकि पेपर इतना टफ था। और अगर वो एक परसेंट का तो चलो चल जाता है, लेकिन पंद्रह से बीस परसेंट बच्चे बता रहे हैं कि हमारे अस्सी नब्बे आए हैं, तो इसे तो कट ऑफ ऊपर चली जाएगी। बहुत सारी वीडियोस में मैं देख रही हूँ कि लोग कट ऑफ बता रहे हैं कि पचपन आएगा, साठ आएगा, और बहुत सारे स्टूडेंट अपना नंबर बता रहे हैं कि हमारे बयासी हैं, पचासी हैं, नब्बे हैं। तो प्लीज़ आप मुझे इस चीज़ को बताइएगा, क्योंकि मैं दोपहर में एक वीडियो लेकर आने वाली हूँ जो है कट ऑफ से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारा डेटा मेरे पास आ चुका है, बट ये चीज़ मुझे वेरीफाई करना था, क्योंकि बिना किसी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन के कट ऑफ बताना अच्छा नहीं है। और आप लोग ही बताते हो कि आपके नंबर नाइन्टी आ रहे हैं, पचासी आ रहे हैं, बयासी आ रहे हैं, तो ये तो काफ़ी ज़्यादा चला जाएगा। चाहे वो महिलाएं हैं, महिलाएं भी बता रही हैं कि हमारे बयासी हैं, पचासी हैं, इवन मेल भी बता रहे हैं। तो प्लीज़ बताइएगा, दोपहर में आपको कट ऑफ से रिलेटेड वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए इन्फॉर्मेशन देनी थी, बाकी आपको परेशान नहीं होना है। बट ये गलत है कि बार बार केस करना, किसी किसी भी परीक्षा में केस करवाकर उसको लेट तक रोके रह, रोके रहना बहुत गलत है। चाहे आप सुपर टेट उठाकर देख लो, चाहे कोई भी परीक्षा उठाकर देख लो, केस करने से क्या होता है कि रोक लगा देगी हाईकोर्ट, यही तो करेगी ना कि अभी इस पर रोक लगा दीजिए, जब तक एनसीटी का कोई इन्फॉर्मेशन गाइडलाइन नहीं आ जाता है तब तक आप इस पर रोक लगा दीजिए, तो क्या होगा, ज्वाइनिंग लेट हो जाएगी फिर। तो ये सारी चीज़ें बहुत गलत हो रही हैं। आप प्लीज़ मुझे बताइएगा कि आपको क्या लगता है क्या होगा कल, बाकी जो भी चीज़ें होंगी कल मैं आपको अपने चैनल से बता दूंगी। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।